Balloons हवा भरने पर फूटने के बजाय फैलते क्यों हैं? ये किस मटेरियल से बनता है? लोग Balloons को इतना पसंद क्यों करते हैं? इन सब का जवाब देखिए wonderful view में। Balloons पेड़ों पर नहीं उगते, लेकिन इससे मिलते जुलते जरूर हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये रबर के पेड़ के चिपचिपे रस लीटेक्स से बनते हैं। लीटेक्स एक प्राकृतिक रूप से लचीला पदार्थ होता है, लेकिन लीटेक्स के रबर में बदलने के बाद ही balloon में इतना लचीलापन आ जाता है कि वो फूलकर अपने आकार का पाँच गुना हो जाए। एक balloon की शुरुआत तरल के रूप में रबर के पेड़ से दूधिया लीटेक्स से होती है। गहरे रंग इस लीटेक्स का रंग बदल देते हैं। इसके प्राकृतिक लचीलापन बढ़ाने के लिए अन्य पदार्थ जैसे सल्फर और जिंक ऑक्साइड इस मिश्रण में डाले जाते हैं। लीटेक्स को रबर में बदलने के लिए मिश्रण को गर्म करने पर ये पदार्थ सक्रिय हो जाते हैं। एक के बाद एक सिरामिक के सांचों की छोटे बल्ब से दिखने वाले ये कतारें लीटेक्स को balloon में बदल देती है। सांचों को सिट्रिक एसिड की टंकी में डुबोकर उन पर लगी गंदगी साफ की जाती है। सांचों पर लगे धूल का एक कण भी balloon में कोई कमी या खराबी ला सकता है। लीटेक्स इन सांचों से ज़रूरत से ज़्यादा न चिपके, इसलिए सांचों पर कैल्शियम नाइट्रेट की परत लगाई जाती है। कैल्शियम नाइट्रेट एक कोओगुलेंट है जो लीटेक्स को इन सांचों के आकार में ढलने में मदद करता है। भट्टी में पानी सूख जाता है। इन सांचों पर कैल्शियम नाइट्रेट की बस पतली परत बच जाती है। आखिर में लीटेक्स के नीले तरल से भरा हौज ऊपर उठता है। इससे सांचों पर लीटेक्स की परत चढ़ जाती है और balloon की परत बन जाती है। Balloon को पाँच मिनट तक गर्म करने पर इसकी परत और मजबूत हो जाती है। इसके बाद दो नाइलॉन ब्रश गर्म परत पर ऊपर से नीचे उठते हैं। इससे balloon का मुंह बन जाता है, जिससे balloon को फुलाया जाता है।
लेकिन अवन में एक सौ सत्तर डिग्री तक गर्म करने के बाद ही balloon की परत में रबर जैसा लचीलापन आता है। गर्मी से लेटेक्स मिश्रण के सल्फर और जिंक ऑक्साइड सक्रिय हो जाते हैं, जो लेटेक्स के अणुओं के बीच के बॉन्ड को मजबूत बनाते हैं और उन्हें रबर में बदल देते हैं। और रबर के अणुओं के बीच के इन्हीं मजबूत बॉन्ड्स की वजह से रबर इतना ज़्यादा लचीला और मजबूत होता है कि balloon में हवा भरने पर वो फटता नहीं। एक बार रबर जम जाता है तो सिरामिक के सांचों और balloon के बीच पानी के फव्वारे उनके परत को ढीला कर देते हैं और फिर कारपेट पेट का सेट उन्हें अलग कर देता है, लाइन बाय लाइन। हर बैच के कुछ balloon के कमज़ोर हिस्सों, छेद या दरारों के लिए टेस्ट किया जाता है। फिर Balloons पर खास चित्र पेंट किया जाता है, पर ये Balloons को फुलाने के बाद ही पॉसिबल होता है। सक्शन कप की मदद से balloon को रेशमी पर्दों की श्रृंखला के बीच से निकाला जाता है और चारों तरफ प्रिंट किया जाता है। उसके बाद वाइपर ब्लेड स्याही पर रबर की जल्द सूखने वाली परत चढ़ाते हैं और हीट टनल के बीच से गुजरकर सब कुछ सही जगह पर सूख जाता है। Balloon से हवा निकाल दी जाती है और तैयार गुब्बारों पर स्प्रेयर से सिलिकॉन और पानी की परत चढ़ाई जाती है। इससे balloon को एक बैग में रखने पर भी ये एक दूसरे के साथ चिपकते नहीं। और अब ये Balloons फूलने और फूटने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, ताकि आपकी बर्थडे पार्टी की शोभा बढ़ा सके। Balloons सालों से बच्चों के फेवरेट रहे हैं। आपने भी अपनी बचपन में Balloons के साथ खेलने का मज़ा ज़रूर लिया होगा। यहाँ देखिए एल ई डी बल्ब कैसे फैक्ट्री में तैयार किए जाते हैं।